आप सब लोगों ने Swing trading के बारे में जरूर सुना होगा और ये भी सुना होगा कि Swing trading से हम अच्छा खासा पैसा कैसे कमा सकते हैं, वो भी कुछ ही दिनों में, यानी कि कुछ ही टाइम फ्रेम के लिए अगर हम ट्रेड करें और उसमें तीन चार दिनों के अंदर हम अच्छा खासा पैसा कैसे कमा सकते हैं। वैसे तो I hope कि आप लोगों को पता होगा कि Swing trading क्या होती है, बट जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए एक बार मैं बता देता हूँ कि Swing trading ना, एक तो मैं ये चीज आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि जो भी नया ट्रेडर या इन्वेस्टर Stock Market में अपना पहला कदम रखने आया है ना, तो उसको हमेशा अपनी स्टार्टिंग जो है ना Swing trading से करनी चाहिए। अब Swing trading से ही क्यों, इसके पीछे एक रीजन है कि जो भी नया बंदा मार्केट में आता है ना, उसको सबसे पहले ना कॉन्फिडेंस की जरूरत होती है। तो उसको ना मार्केट में सेटअप समझने में और हमारा कॉन्फिडेंस खास करके बूस्ट करने में ना सबसे ज्यादा बेनिफिट रखता है, सबसे ज्यादा बेनिफिट करता है वो है ये Swing trading. Swing trading क्या होता है, इसमें ना हमारे को जैसे मार्केट ट्रेंड में चल रही है तो उसके ना हमारे को उसके बीच में भी ना एक ट्रेंड के बीच में भी कुछ छोटे छोटे मूव्स आती हैं, हमारे को बस उन स्विंग्स को, उन मूव्स को पकड़ना है। जो बड़े ट्रेंड के बीच में एक छोटा सा ट्रेंड आता है ना, हमारे को सिर्फ उनको पकड़ना है और उस जो हम छोटे से ट्रेंड को पकड़ते हैं ना उसको कहते हैं Swing trading. अब ये जो स्विंग है ये मूव के अगेंस्ट में, यानी कि ट्रेंड के अगेंस्ट में भी हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, ट्रेंड के खिलाफ भी हो सकता है और ट्रेंड के फेवर में भी हो सकता है। हमारे को तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये ट्रेंड के अगेंस्ट है या ट्रेंड के फेवर में है, हमारे को सिर्फ उसकी उस स्विंग को जो है पकड़ना है और उससे छोटा से छोटे से टाइम फ्रेम के अंदर दो से तीन दिन चार दिन के अंदर हमारे को पैसा कमाकर वहां से चुप करके बाहर निकल आना है। In short, swing is a small short segment of a trend which is unidirectional, यानी कि ये एक ट्रेंड का छोटा सा स्विंग होता है, एक छोटा सा सेगमेंट होता है जहां पर मूव जो है यूनिडायरेक्शनल यानी कि एक ही डायरेक्शन में मूव करती है। और आज हम इस वीडियो में जो है टॉप तीन बाइंग साइड के Swing trading strategies को जो समझने वाले हैं, जिसके थ्रू आप जो है अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। और आज की वीडियो में जिन तीन स्ट्रेटेजीज के बारे में मैं आपके सामने बात करने वाला हूं ना, वो उनकी स्ट्राइक रेट जो है, उनकी प्रॉफिट, उनकी प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी जो है ना वो अराउंड 65% या उससे ज्यादा की ही है। अच्छा, अब कई लोगों के दिमाग में ना एक क्वेश्चन आएगा, स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आप लोगों का एक डाउट क्लियर कर देता हूँ कि कई लोगों के दिमाग में ना एक क्वेश्चन आएगा कि यार 65-68% की प्रोफे-, ये प्रोबेबिलिटी से क्या ही फर्क पड़ता है। देखो दोस्तों, हमारे को ना नेट में पैसा कमाना आना चाहिए। हमारा ये मकसद नहीं होता कि हमारे को हर ट्रेड में ही पैसा कमाना है। देखो, ऐसा ना तो पॉसिबल है और ना ही ऐसा मार्केट में, ना ही मार्केट आपको ऐसा करने देगी। तो हमारे को ना प्रोबेबिलिटी जो है अपने फेवर में रखनी है, और जहां प्रोबेबिलिटी हमारे फेवर में हो गई ना, तो ये समझ लो कि हमारा नेट में हम जब भी जितना भी हम ट्रेड करेंगे ना, मान लो हमने एक, एक महीने का टाइम पीरियड जो है हमने फिक्स किया कि भाई एक महीने बाद अगर मैं प्रॉफिट कमा रहा हूँ तो यानी कि ये मेरे फेवर में है। तो ऐसे ही अगर आप ऐसे ही एक महीना, दो महीना, तीन महीना अगर आप इन्हीं स्ट्रेटेजीज के ऊपर काम करेंगे ना, तो आपको ये मेरी गारंटी है कि आप जो है इसमें प्रॉफिट के साथ ही निकलेंगे। नेट में आप लोगों को जो है ना प्रॉफिट ही होने वाला है। तो चलिए अब सीधा चलते हैं अपनी स्क्रीन पर और देखते हैं कि कैसे कौन-कौन से ये इंपॉर्टेंट पैटर्न्स हैं जिसको यूज़ करके हम बाइंग साइड के स्टॉक्स जो हैं वो फाइंड आउट कर सकते हैं और उनके ऊपर हम स्विंग ट्रेड करके एक रेगुलर इनकम जो है वो भी हम कमा सकते हैं। नेट में हम पैसा जो है, एक इनिशियल ट्रेडर जो है वो कैसे पैसा कमा सकता है इन छोटी-छोटी स्ट्रेटेजीज को, इन छोटे-छोटे काम को करके। अच्छा, इसमें मैं आप लोगों के सामने कुछ क्राइटेरिया पहले रख देता हूँ कि इसमें जो हम चीज़ें यूज़ करेंगे ना वो करेंगे हम कैंडल स्टिक पैटर्न्स को। अब ऐसा क्यों? क्योंकि कैंडल स्टिक चार्ट जो है ना उनकी विजुअल इम्पैक्ट काफ़ी अच्छा होता है। उनको देख के ना काफ़ी मतलब जगमग जगमग लाइटें सी हो जाती हैं, रेड ग्रीन रेड ग्रीन करके हमारे को जो लाइटें नज़र आती है ना वो हमारे को कुछ ज़्यादा ही, अगर अगर मैं आपको इसके सामने अगर लाइन चार्ट दिखाऊंगा ना तो लाइन चार्ट आपको काफ़ी बोरिंग सा लगेगा, क्या ऊपर नीचे पहाड़ बन रहे हैं। लेकिन जब मैं आप लोगों को कैंडल स्टिक चार्ट दिखाऊंगा ना तो यहाँ पर हमारे को काफ़ी मतलब ऐसा लगता है जैसे किसी ने लाइट जला दी। तो इसमें काम करना ना हमारे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। और ख़ासकर हम कैंडल स्टिक चार्ट को इसलिए भी यूज़ करने वाले हैं क्योंकि इसके थ्रू ना, कैंडल स्टिक चार्ट्स के थ्रू हम अच्छी खासी टाइमिंग कर सकते हैं, क्योंकि अब हमारे को एक छोटे-छोटे मूव पकड़ने हैं तो वो जो है उनकी हम अच्छी खासी टाइमिंग कर सकते हैं, जिनके थ्रू हम ये छोटे-छोटे मूव्स में ना छोटा-छोटा पैसा बनाकर अपने घर ले जा सकें। एक बार हम ना कैंडल स्टिक के बेसिक्स को समझ लेते हैं कि कैंडल स्टिक क्या होती है, कैसे बनती है। देखिए ये है अभी इस टाइम आयशर मोटर का डेली चार्ट आप लोगों के सामने, और ये बनी 3 अक्टूबर 2022 की एक बड़ी सी रेड कैंडल। अब रेड कैंडल कब बनती है? जब जैसे उसका ओपन प्राइस है, जैसे आप यहाँ पर ऊपर की साइड पर यहाँ देख सकते हैं इसका प्राइस, तो यहाँ जैसे ओपन हुआ 3781 पर, और उस दिन ये लो यानी कि लो लगाया इसने पूरे दिन की उतार चढ़ाव में सबसे नीचे ये लेवल पर गया लगभग 3445 रुपये, और जब ये दिन के एंड तक बंद हुई है ना तो वो हुई है तीन हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये पर। तो यानी कि ये ओपन हुई थी 3781 पर, और उसके बाद वहाँ से 300 लगभग 200 पॉइंट्स की गिरावट के बाद हमारे को यहाँ पर क्लोजिंग जो देखने को मिली है वो आई है 3463 की। तो रेड कैंडल हमारे पास तब बनती है जब ओपन का प्राइस क्लोज प्राइस से ज़्यादा होता है, तो हमारे को रेड कैंडल देखने को मिलती है, और जब ओपन का प्राइस क्लोज प्राइस से कम होता है तो हमारे को यहाँ पर ग्रीन कैंडल देखने को मिलती है। उसके अलावा जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, या मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ ताकि आप लोगों को और अच्छे से समझ आए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये तो हो गई 3 अक्टूबर की बात। उससे पहले वाली अगर हम कैंडल पर देखें, अब ये उससे पहले ग्रीन कैंडल बनी, जिसका मतलब होता है कि ओपन का प्राइस क्लोज प्राइस से कम था। और यहाँ पर आप ऊपर की साइड पर देख भी सकते हैं जब इसमें ओपन हाई लो क्लोज का जब हमारे पास प्राइसेस नज़र आ रहे हैं।
अब ये हाई, ये ऊपर और नीचे की साइड पे ना एक एक डंडी बनती है जिसे हम कहते हैं विक्स या शेडो। ऊपर की शेडो का मतलब होता है कि पूरे दिन में, पूरे दिन के कारोबार के बीच में इसने कौन सा प्राइस जो था हाईएस्ट लगाया था, हाईएस्ट प्राइस जो टच किया था वो हमारा हो जाता है ऊपर की विक्स, और जो नीचे का यानी कि लोएस्ट प्राइस टच किया था वह वो हो जाती है हमारी लोअर विक। तो चलिए, आई होप कि आप लोगों को कैंडल कैसे बनती है, क्या होते हैं कैंडल स्टिक के बेसिक्स, ये तो चीज़ें समझ आ गई होंगी। अब हम बिना किसी देरी के सीधा चलते हैं कैंडल स्टिक पैटर्न पर, और सबसे पहला पैटर्न मैं आप लोगों के सामने बताने जा रहा हूँ। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले पैटर्न का नाम है बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न। ये सबसे, ये ना बड़ा कॉमन पैटर्न है और ये आप लोगों को ना आमतौर पर यहाँ पर कैंडल स्टिक चार्ट्स में देखने को मिल जाएगा। स्ट्राइक रेट है इसकी अराउंड 62 टू 65% की। अब ट्रेड कैसे करना है ये चीज़ आप ध्यान से सुनिए। देखिए इसमें ना हमारे को सबसे पहले चाहिए एक डाउन ट्रेंड, एक डाउन ट्रेंड चाहिए हमारे को लगभग 2 से 3 कैंडल्स के आसपास का, मिनिमम 2 कैंडल्स का हमारे को एक डाउन ट्रेंड चाहिए। अगर आप लोगों को डाउन ट्रेंड कैसे देखना है ये चीज़ ना समझ आए तो आप जो है कैंडल स्टिक चार्ट को लाइन चार्ट में कन्वर्ट करके देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर हमारे को एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। वापस से हम आते हैं कैंडल स्टिक चार्ट पर। उसके बाद हमारे को चाहिए फर्स्ट डे पर एक रेड कैंडल, जैसे हमारे सामने है 3 नवंबर 2020 को। नेक्स्ट डे हमारे को चाहिए एक ग्रीन कैंडल, और वो ऐसी कैंडल होनी चाहिए जिसकी बॉडी, बॉडी इसे कहते हैं हम, जो ये ओपन और क्लोज के बीच का डिफरेंस होता है इसे हम बॉडी कहते हैं। तो सेकंड क्राइटेरिया हमारा ये फुलफिल होना चाहिए कि जो डे 2 की कैंडल है ना वो डे 1 की कैंडल की बॉडी को जो है पूरी तरह से एनगल्फ कर ले। जैसा कि अब आप यहाँ पर देख सकते हैं 3 और 4 नवंबर के बीच में, मैं थोड़ा सा और जूम इन कर देता हूँ ताकि आप लोगों को और अच्छे से नजर आए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ओपन 3 नवंबर को, 3 नवंबर 2020 को, ये मैं आप लोगों के सामने डेट्स भी शेयर कर दूंगा ताकि आप लोग भी जो है अपने चार्ट्स पर जाकर खुद ये चीज़ को वेरीफाई कर पाएँ। तो 3 नवंबर 2020 को इसका ये रेड कैंडल ओपन हुई थी अठारह सौ नब्बे रुपये पर और क्लोज हुई थी अठारह सौ पचास रुपये, यानी कि हमारी रेड कैंडल बनी। नेक्स्ट डे ये ओपन हुई 1837, यानी कि क्लोज प्राइस के नीचे। तो हमारे को यही चीज़ चाहिए कि रेड कैंडल का क्लोज प्राइस जो है उसके नीचे अगले दिन की ग्रीन कैंडल जो है वो ओपन हो, उसके नीचे या उसके इक्वल ही। तो जैसा कि हमारे सामने ये हो गया कि 1850 पर ये कैंडल क्लोज हुई थी रेड वाली 3 नवंबर की, और 4 नवंबर को ये ओपन हुई 1837 पर, और क्लोज होनी चाहिए हमारे रेड कैंडल के ओपन के ऊपर या इक्वल एटलीस्ट। तो आप लोग समझ सकते हो इस डायग्राम को, इस, इस कैंडल स्टिक के पैटर्न को देखकर कि पहले दिन की कैंडल की बॉडी को जो है ना दूसरे दिन की कैंडल पूरी तरह से एनगल्फ कर ले।
तो हमारे को यहाँ पर परचेजिंग करनी है क्लोजिंग प्राइस के अराउंड। जैसा कि आप देख सकते हैं कि उन्नीस सौ तेरह रुपये बीस पैसे पर यहाँ पर हमारे को क्लोज देखने को मिला जब पूरे दिन के कारोबार के बाद। सबसे पहली चीज़ कि हमारे को यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पर काम करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है क्योंकि हम छोटे-छोटे स्विंग्स पकड़ रहे हैं तो हमारे को यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पर ही काम करना है। ना हमारे को इंट्राडे चार्ट्स पर जाना है और ना हमारे को लॉन्ग टर्म चार्ट्स यानी कि वीकली और मंथली चार्ट्स पर जाना है। तो यहाँ पर हम क्लोजिंग प्राइस के आसपास हम बाय करेंगे, स्टॉप लॉस हम रखेंगे क्लोजिंग बेसिस पर और वो रखेंगे हम जो ग्रीन कैंडल हमारी एनगल्फिंग कैंडल बनी है ना उसके ओपन प्राइस के अराउंड। और उसके बाद हमें क्या करना है, हमें एग्जिट कब करनी है, हमारे को यहाँ पर टारगेट नहीं लगाना, हमारे को एग्जिट करनी है एक दो तीन चार और पांचवी कैंडल के क्लोजिंग प्राइस पर हमारे को यहाँ से एग्जिट कर जानी है। जो मर्जी प्राइस चल रहा हो आपको ना तो यहाँ पर स्टॉप लॉस ट्रेल करना है और ना ही आप लोगों को इस जो ट्रेंड है ना उसको, इस स्विंग को जो है आप लोगों को ज़्यादा टाइम तक इस शेयर में जो आपने पोजीशन बनाई है उसको ज़्यादा लंबे टाइम तक नहीं होल्ड करके रखना है। पांचवें दिन के क्लोजिंग प्राइस पर आपको यहाँ से एग्जिट कर जानी है, चाहे वो जो मर्जी रेट चल रहा हो। अभी इस केस में तो फिलहाल जो है यहाँ पर हमारे को ऊपर ही क्लोजिंग देखने को मिली है। कई बार होगा कि आपका स्टॉप लॉस के नीचे, मान लीजिए आपने हज़ार रुपये का स्टॉप लॉस रखा और क्लोजिंग बेसिस की वजह से वो हो सकता है कि हज़ार की जगह बारह सौ या पंद्रह सौ को भी स्टॉप लॉस हो, इट्स ओके, कोई बात नहीं, हमारे को उस चीज़ की कोई टेंशन नहीं लेनी, हमारे को सिर्फ क्लोजिंग बेसिस पर ही काम करना है। अब कई बार होगा कि वो आपका हज़ार की जगह केवल दो सौ रुपये नुकसान में ही जाएगा, लेकिन जब आपको प्रॉफिट देख, देखने को मिलेंगे ना ऐसे ट्रेड्स में, आप इसकी बैक टेस्टिंग ज़रूर कीजिएगा। तो इसमें आपको प्रॉफिट जो है ना, जब भी ये डायग्राम बनते हैं, ये छोटा सा स्विंग जो है ना हमारे को अच्छा खासा प्रॉफिट, कभी कभार हो सकता है कि टू वन इस टू थ्री का, वन इस टू फोर का भी हमारे को यहाँ पर टारगेट देखने को मिलता है। हमारे रिस्क रिवॉर्ड जो है वो हमारा इतना ज़बरदस्त हो जाता है। चलिए हम किसी और चार्ट पर मैं आप लोगों के सामने एक बार एक और एग्जांपल रख देता हूँ। देखिए अभी हमारे को ना पैटर्न समझने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, हमारे को एक बार कंसेप्ट क्लियर हो जाए ना, अगले दो पैटर्न तो आप आराम से समझ जाएंगे। बस एक बार आप पहले पैटर्न को अच्छे से समझ लीजिए और उसके बाद अगले दो पैटर्न जो है ना वो काफ़ी जल्दी हमारे को समझ आ जाएंगे। तो चलिए एक बार देखते हैं टीसीएस के चार्ट पर ऐसा ही हमारे को कहीं पैटर्न देखने को मिला है। सबसे पहले चाहिए हमारे को एक डाउन स्विंग, उसके बाद चाहिए हमारे को एक रेड कलर की कैंडल, देन हमारे को नेक्स्ट डे चाहिए एक ग्रीन कैंडल। बाय करना है हम उस, हमें उसके क्लोजिंग के प्राइस पर। देखिए मैंने भी पहले से कोई डिसाइड नहीं कर रखा कि कौन से शेयर में करना है, मैं भी आप लोगों के सामने लाइव ही देख रहा हूँ, मतलब वाइल रिकॉर्डिंग ही देख रहा हूँ। एक्चुअली दूसरे वाला जो सिस्टम है ना उसका काफ़ी अच्छे मेरे को यहाँ पर ट्रेड्स देखने को मिल रहे हैं।
बट अब जैसे यहाँ पे देखिए, एक मैं आपको अच्छे से एग्जांपल से समझाना चाहता हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं टीसीएस में, ये देखिए, ये जो है हमारे पूरा पूरे तरीके से बुलिश एनगल्फिंग यहाँ पे पैटर्न जो है वो कंप्लीट हो रहा है। बट उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार और पाँच, ऑलमोस्ट आपको बराबर बराबर ही एक दो रुपये ऊपर ही आपको निकाल देगा। तो कई बार ट्रेड्स हमारे को ऐसे भी देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर आप, आप एक चीज़ देखिए कि अगर आपने स्टॉप लॉस जो है जीटीडी या वैसे ही अगर लगा लगा के रख दिया होता तो इंट्राडे में आपका स्टॉप लॉस तो हिट हो गया था। बट यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताई कि आपको जब भी स्टॉप लॉस रखना है ना, वो क्लोजिंग बेसिस पर रखना है। तो चलिए मैं एक आप अच्छा सा कोई एग्जांपल जो है आप लोगों के सामने रख देता हूँ। क्या ये बना? नहीं, एक रुपये से रह गया, इट्स ओके. हम कोई और एग्जांपल देखते हैं, बढ़िया सा एग्जांपल मिल जाए ना जिससे चीज़ें और भी समझ आ जाती हैं। ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले एक डाउन स्विंग, ये डेट है टीसीएस का शेयर मंडे 14 जनवरी 2019, तो हमारे को यहाँ पर देखने को मिला। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर पहले डाउन स्विंग तीन चार कैंडल्स का, दो से ज़्यादा होनी चाहिए, एक रेड कैंडल, देन अगले दिन बनी है ग्रीन कैंडल जो पूरी तरह से उस रेड कैंडल को खा जाए, रेड कैंडल की बॉडी को खा जाए। और उसके बाद हमने बाय करना है इस ग्रीन कैंडल के क्लोजिंग प्राइस के अराउंड एक दो तीन चार और पांचवी कैंडल पर हमारे को यहाँ से एग्जिट कर जाना है, पांचवी कैंडल की क्लोजिंग प्राइस पर। तो देखिए हमने बाय किया 1867 पर और हमारी एग्जिट हुई 1901 पर। इस टाइप से आप जो है जब भी इसमें ट्रेड देखेंगे ना तो आपको यहाँ पर काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी अच्छे रिटर्न्स जो है देखने को मिल जाएंगे नेट में। अगर आप एक महीना दो महीने देखिए, सबसे पहले ना किसी भी स्ट्रेटेजी पर उसको प्रूव करने के लिए ना कम से कम हमारे को थोड़ा टाइम देना चाहिए। और कम से कम टाइम कैसे दे पाएंगे, जब हम इसमें 20-50 ट्रेड करेंगे ना, एक आध ट्रेड से हमारे को कुछ नहीं पता चलता। एक आधा ट्रेड हो सकता है कि आपने पहले दो दिन ट्रेड किया और उसी में हमारे को यहाँ से नुकसान देखने को मिल गया, तो आप सोचोगे यार ये स्ट्रेटेजी बिल्कुल बकवास है। बट मैंने आपको क्या कहा, 60 टू 65% एटलीस्ट हमारे जो है यहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी, यहाँ पर हमारी प्रोबेबिलिटी रहती है। तो हमारे को इसको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। जब हम इसमें 20-50 ट्रेड कर लेंगे ना, उसके बाद आप इसको देखिए कि किस टाइप से इसके रिजल्ट्स हमारे सामने नजर आते हैं। अब रिजल्ट्स कैसे पता कर सकते हैं, इसके लिए आपको बनाने पड़ेंगे एक्सेल शीट। एक्सेल शीट में आप जो है अपना पूरा Swing trading का आप पूरी एक्सेल बना के काम कर सकते हैं। उसमें आपने कब बाय किया, कितनी क्वांटिटी बाय की, कब आपने सेल किया, सेल के लिए आपको पाँच डे मैक्सिमम होल्ड करना है, अगर उसके बीच में स्टॉप लॉस सेट हो गया, आपने डेविएशन क्या रखी, ये सब चीज़ें जो है आप लोगों को मार्क करके रखनी है। ये सब चीज़ें आप लोगों को नोट डाउन करके रखनी है। जितनी भी स्ट्रेटेजी मैंने आप लोगों को बतानी है ना आज की वीडियो में, इन सब के आपको नोट्स भी बनाने हैं और साथ ही में एक्सेल शीट पर आपको यहाँ पर सारे ट्रेड्स जो है रिकॉर्ड भी करने हैं। अब मेन दिक्कत आती है कि क्वांटिटी कैसे लेनी है। चलो ट्रेड भी मिल गया हमारे पास, एक ना हमारे पास एक अमाउंट होना चाहिए। जैसे मान लीजिए आपकी टोटल कैपिटल है दस लाख की, तो आप उसमें से ना पचास हज़ार या एक लाख रुपए आप सोच सकते हो कि यार इसको, इसके ऊपर ना मैं रिस्क ले सकता हूँ। अब उस रिस्क को ना आप अपने हिसाब से डिवाइड कर लीजिए कि आप पर ट्रेड जो है कितना रिस्क लेना चाहते हैं। मान लीजिए आपने पचास हज़ार रुपये साइड करके रखे कि भाई मैं इस पचास हज़ार के ऊपर रिस्क ले सकता हूँ, और पचास हज़ार को भी एक ही ट्रेड में नहीं लेना, उसको कम से कम पचास से डिवाइड करना है, यानी कि आपको वो पूरी जो रिस्क कैपिटल है ना कम से कम पचास ट्रेड में आपकी पूरी निकलनी चाहिए। तो अब इसमें रिस्क पर ट्रेड आता है। रिस्क पर ट्रेड होता है कि आप एक ट्रेड में कितना मैक्सिमम रिस्क ले सकते हैं। अब आपकी टोटल रिस्क कैपिटल है पचास हज़ार रुपये, उसको आपने फिफ्टी से डिवाइड कर लेना है, या जो भी आप चाहें जितना भी आप मैक्सिमम रिस्क ले सकते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल आपने पचास से डिवाइड किया तो आप एक ट्रेड में केवल हज़ार रुपये का रिस्क ले सकते हैं। अब रिस्क ले सकते हैं तो उसमें आपको क्वांटिटी कैसे डिसाइड करनी है, इस हज़ार रुपये से आपको ये जो स्टॉप लॉस का प्राइस है ना eighteen sixty seven minus eighteen one zero, eighteen one zero, तो इसमें से आपको हज़ार रुपये में डिवाइड करना है बाय फिफ्टी सेवन, और उसके बाद जो हमारे सामने नंबर आएगा ना उतनी क्वांटिटी आप जो है बाय करके चल सकते हैं। इस टाइप से आपको अपनी क्वांटिटी जो है डिसाइड करनी है। अब अगर स्टॉप लॉस बड़ा होगा तो आपको ये नहीं करना कि उसमें रिस्क आपको ज़्यादा लेना है, बिल्कुल भी नहीं, आपको अपनी क्वांटिटी कम कर लेनी है। तो ये तो हो गया हमारा पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट जो है हमारे को इसमें ध्यान रखना है, ये या जितने भी मैं Swing trading के आपको पैटर्न बताऊंगा ना उनमें सब में आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको एक दिन में दो से ज़्यादा नए ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करने। अब चाहे वो इस पैटर्न पर हो, बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न पर, या जो मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ उन पैटर्न्स पर हो, सारे मिला जुला के जितने भी पैटर्न्स बने ना उनमें से आपको एक दिन में दो नए ट्रेड्स जो हैं बिल्कुल भी नहीं करने। और एट अ टाइम आपकी एक मतलब एक टाइम पे ना आपकी पोजीशन पाँच से ज़्यादा शेयर्स में नहीं होनी चाहिए। ओपन पोजीशंस आपकी एट अ टाइम मैक्सिमम पाँच शेयर्स में होनी चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि कई बार हो सकता है कि मार्केट में ना जैसे आप लोगों को बल्क में बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न देखने को मिले और उसके बाद शाम को कुछ बुरी नजर, बुरी खबर आ जाए और नेक्स्ट डे जो है मार्केट काफ़ी गैप डाउन खुले, हो सकता है कि पाँच पाँच परसेंट नीचे हमारे को यहाँ पर स्टॉक्स जो है वो देखने को मिले। तो उस टाइम आपने अब सोचा तो था कि भाई हज़ार रुपये का रिस्क है, लेकिन उसमें नुकसान हो गया काफ़ी ज़्यादा। तो इस नुकसान से बचने के लिए आपको जो है एट अ टाइम दो नए ट्रेड जो हैं एक दिन में नहीं बनाने, और एट अ टाइम आपको एक टाइम पे आपकी पाँच से ज़्यादा ओपन पोजीशंस बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको जो भी स्टॉक्स डिसाइड करने हैं ना वो करने हैं केवल एफ एन ओ यानी कि फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस वाले। अब इसके पीछे क्या रीज़न है, वो ये है कि आपको ना जो नॉर्मल स्टॉक्स होते हैं ना उसमें आपको सर्किट फ्रीज लगने के चांसेस होते हैं। जैसे अगर मान लीजिए गैप डाउन या गैप अप खुल गई तो उस टाइम हमारे को यहाँ पर स्टॉक्स में जो है, जो एफ एन ओ स्टॉक्स की लिस्ट के बाहर हैं उसमें हमारे को सर्किट देखने को मिल जाता है और फिर उस हिसाब से अगर स्टॉक नीचे खुला तो आप उसको सेल नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए इस इस प्रॉब्लम से बचने के लिए ना हमारे को फ्यूचर एंड ऑप्शंस के जो लिस्ट आती है ना, लगभग एक सौ नब्बे एक सौ पचानवे शेयर्स हैं, उनमें आपको ट्रेड करना है, उनमें आपको ये Swing trading की स्ट्रेटेजीज जो है अप्लाई करके काम करना है। मिल जाएंगे आपको स्टॉक्स, ऐसी बात नहीं है, आपको डेली बेसिस पर या दो दिन में तीन दिन में कभी ना कभी आपको ट्रेड मिलते रहेंगे। तो ऐसा कोई नहीं है कि भाई ट्रेड नहीं मिलेगा, बट आपको ये एफ एन ओ की स्टॉक्स की लिस्ट है ना उसी में काम करना है, क्योंकि उसमें सर्किट लगने के चांसेस जो है ना ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होते हैं। सो आई होप कि आप लोगों को पहला पैटर्न अभी तक समझ आ चुका होगा, हमारे को क्या क्या करना है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ आ गई होंगी, किस टाइप से आपने ट्रेड करना है, कब आपने एंट्री करनी है, कब आपने एग्जिट करनी है, स्टॉप लॉस आपने क्या रखना है, रिस्क रिवॉर्ड क्या हो सकता है, या आपको एक ट्रेड में कितनी आप मैक्सिमम कैपिटल जो है वो रिस्क पर लगा सकते हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ आ गई होंगी। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पैटर्न पर, जिसका नाम है बुलिश थ्रस्टिंग लाइन पैटर्न, और उसका क्या मतलब है अब उसको देखते हैं। तो चलिए अब हम इसे देखते हैं किसी और शेयर पर। सपोज कीजिए हमने डाला एपीएल अपोलो। रिक्वायरमेंट्स हमारी सही रहे, वही सेम रहेंगी। देखिए अब ये हाल ही में बना हुआ है, इसमें क्या चाहिए हमारे को, एक डाउन स्विंग, देन उसके बाद एक ग्रीन कैंडल चाहिए जिसका ओपन प्राइस जो है ना प्रीवियस डे रेड कैंडल के क्लोज प्राइस के ऊपर होना चाहिए। यानी कि जैसे ये उनतीस नवंबर 2022 की कैंडल क्लोज हुई 1074.45 पर, तो अगले दिन की ये कैंडल जो थी ओपन हुई है 1076.95, यानी कि एक आधा रुपये पचास पैसे कुछ भी ऊपर होगी ना तो हमारा वो क्राइटेरिया में फुलफिल हो जाएगी। और सेकंड कंडीशन होनी चाहिए कि ये क्लोज जो है ना, ग्रीन कैंडल क्लोज हो रेड कैंडल के ओपन प्राइस के ऊपर। तो इस टाइप से हमारा कुछ पैटर्न बनेगा। यहाँ पर जैसे ही पैटर्न कंप्लीट होगा, बाइंग हमारे को वही करनी है क्लोजिंग प्राइस के ऊपर, और उसके बाद एक दो तीन चार पाँच, पाँच कैंडल्स के बाद हमारे को यहाँ से पांचवी कैंडल के क्लोजिंग प्राइस पर हमारे को एग्जिट कर जाना है। जैसे अब मैं इसी में आपको थोड़ा सा पीछे जाकर दिखाता हूँ, इसके आपको बहुत ज़्यादा सबसे कॉमन पैटर्न है यही वाला, सबसे ज़्यादा आपको इसके एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे और सबसे स्ट्राइक रेट भी काफ़ी अच्छा है इसका। तो जैसा कि अब आप देख सकते हैं कि इसी शेयर में हमारे को कुछ टाइम पहले भी देखने को मिला था उनतीस और तीस सितंबर को, सबसे पहले एक डाउन स्विंग। अब डाउन स्विंग ना समझ आए तो आप इसे कैंडल स्टिक को लाइन चार्ट पर ले जा सकते देख सकते हैं, ये डाउन स्विंग चल रहा है।
उसके बाद बनी हमारी यहाँ पर एक red candle, then green candle, जिसका ओपन प्राइस रेड कैंडल के क्लोज प्राइस के ऊपर था। उसके बाद बनी हमारी, उसके बाद हमारे को जो नेक्स्ट चाहिए होता है कि ग्रीन कैंडल का क्लोजिंग प्राइस जो है रेड कैंडल के ओपन प्राइस के ऊपर होना चाहिए। तो रेड कैंडल ओपन हुई थी 1035.90 पे और ये ग्रीन कैंडल क्लोज हुई है 1038.05, 1035 और 1038। तो हमारी सेकंड कंडीशन भी फुलफिल हो गई। बाय करना है हमने इसके क्लोजिंग प्राइस के अराउंड। उसके बाद एक, दो, तीन, चार और पांचवी कैंडल के क्लोजिंग प्राइस पर हमारे को एग्जिट करना है। अब इस केस में देखिए कि हमने बाय किया 1038, स्टॉप लॉस आपको वही इसमें रखना, स्टॉप लॉस इसमें रखना है हमारे को। इस केस में स्टॉप लॉस हमें रखना है रेड कैंडल के क्लोजिंग प्राइस के अराउंड। तो यानी कि इस केस में हमारा स्टॉप लॉस होगा one zero seven, one zero one seven का, और हमने बाइंग करी 1038 पे, तो लगभग बीस रुपये के आसपास हमारा स्टॉप लॉस हुआ। तो उसके बाद एक, दो, तीन, चार और पांचवी कैंडल हमारी एग्जिट हुई 1125.95, यानी कि 1125 ही मान लो मोटा मोटा। तो हमने बाय किया 1038 और क्लोजिंग, और हमने सेल किया 1025 पर। तो हमारे को कितने पॉइंट्स का टारगेट मिला? ऑलमोस्ट 87 पॉइंट्स का हमारे को यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिला, जबकि हमारा रिस्क था केवल बीस रुपये का। बीस इक्कीस रुपये के रिजल्ट पे, बीस इक्कीस रुपये के रिस्क पे हमारे को 87 रुपीज़ देखने को मिले, यानी कि वन इस टू फोर से भी ज़्यादा का रिस्क रिवॉर्ड। तो ऐसे पैटर्न, ऐसे ट्रेड जो है हमारे को खोजने और ऐसे ही ट्रेड हमारा नेट में पैसा बनाकर देके जाएंगे। देखो बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न या ये पैटर्न ना आपको मार्केट में, आपको यूट्यूब पे, आपको बुक्स में जो है काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे। मेन वो नहीं है, जैसे मैंने आपको बुलिश एनगल्फिंग समझाया, मेन वो नहीं है कि बुलिश एनगल्फिंग क्या है, मेन है उसके पीछे का रिस्क रिवॉर्ड या हमारे को उसके पीछे की स्ट्रेटेजी किस टाइप से अप्लाई करनी है। मेन आपको जो पैसा बनेगा ना, बुलिश एनगल्फिंग आधे से ज़्यादा लोगों को पता होगा, लेकिन मेन पैसा बनेगा हमारा रिस्क रिवॉर्ड के ऊपर, हमारी स्ट्रेटेजी के ऊपर। तो स्ट्रेटेजी आपको इस टाइप से अपनानी है और इसके बाद आप देखिए, आप इसके ऊपर काम कीजिए, इसके ऊपर बैक टेस्टिंग कीजिए, आप खुद देखेंगे आपको इसके रिजल्ट्स जब पता लगेंगे ना, जब आप इसके रिजल्ट्स को कैलकुलेट करेंगे, आप खुद देखेंगे कि कितना ज़बरदस्त रिटर्न हमारे को यहाँ पर देखने को मिलता है। अब हम आते हैं अपने थर्ड बाइंग पैटर्न पर, जिसमें हम Swing trading कर सकते हैं और उस पैटर्न का नाम है ट्वीज़र बॉटम पैटर्न। तो चलिए, बड़ी मुश्किल से एक एग्जांपल मिला है। अब इसमें क्या करना है, इसमें चाहिए पहले हमारे को एक छोटा सा डाउन, इसमें चाहिए हमारे को पहले एक डाउन स्विंग। उसके बाद ना हमारे दोनों बॉटम्स जो है ना, दो कैंडल्स होनी चाहिए और उनके दोनों के लोज जो है ना बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम होनी चाहिए। जैसे इस केस में एक सौ इक्कीस रुपये दस पैसे और एक, एक सौ इक्कीस रुपये पच्चीस पैसे, तो इतना फ़र्क चलता है, बिल्कुल एग्जैक्ट सेम तो मिलते भी नहीं है क्योंकि रियल मार्केट है ये। एक बुक्स में तो आपको एक बिल्कुल पिक्चर परफेक्ट मिल जाएगा, बट ये रियल मार्केट में कभी भी ऐसा सेम देखने को नहीं मिलता। अब इस केस में ना हमारी कैंडल्स कोई भी कलर की बने, हो सकता है कि ये अगली जो ग्रीन कैंडल है ये भी रेड कैंडल बने, लेकिन हमारे को क्या करना है, हमारे को यहाँ पर कैंडल के कलर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
यहाँ पर हमारे को वही चीज़ करनी है, लो हमारे को देखने हैं, दोनों के ऑलमोस्ट बराबर होने चाहिए। बाय करना है हमारे को सेकंड के कैंडल के क्लोजिंग प्राइस पर, ठीक है। और उसके बाद हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए दोनों में से जिसका भी लो है ना, जिसका भी लोएस्ट लो है उस पर हमारे को स्टॉप लॉस रखना है, क्लोजिंग बेसिस पर ही रखने हैं हमारे को सारे स्टॉप लॉस। और हमारा सिस्टम वही रहेगा, एक दो तीन चार और पांचवी कैंडल के क्लोजिंग प्राइस पर हमारे को एग्जिट कर जाना है। अब यहाँ पर आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ कि यहाँ पर इसके अलावा ट्वीज़र बॉटम के अलावा और कौन सा पैटर्न जो है हमारे को यहाँ पर, कौन सा बुलिश पैटर्न हमारे को यहाँ देखने को मिल रहा है। जल्दी से आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेरे को बताना कि 1 जून 2021 और 2 जून 2021 को यहाँ पर ट्वीज़र बॉटम के अलावा और कौन सा पैटर्न हमारे को यहाँ देखने को मिल रहा है अशोक लेलैंड के चार्ट पर। सो, इस टाइप से आपको जो है ना ट्रेड करना है मार्केट में। इस टाइप से आप जो है स्टॉक्स में बाइंग करके काम कर सकते हैं और छोटे-छोटे एक बड़े ट्रेंड के बीच के छोटे से स्विंग को पकड़ के हम अच्छा खासा मुनाफा भी कैसे कमा सकते हैं, उसके ऊपर क्या स्ट्रेटेजी का हमारे को अप्लाई करनी है, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ आज की वीडियो में डिस्कस की है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के सामने शॉर्ट करके कैसे हम स्विंग ट्रेड कर सकते हैं उसके बारे में, उसके ऊपर कुछ स्ट्रेटजीज मैं आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा। तो नेक्स्ट वीडियो को भी आपको ज़रूर देखना है और इस चैनल को ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखना है, ताकि एक तो जो नेक्स्ट आने वाली वीडियो है कि आप शॉर्ट करके कैसे पैसा कमा सकते हैं वो भी आप लोगों को मिलती रहे, और ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस जितनी भी इस चैनल पर अपलोड होती है ना उनकी नोटिफिकेशंस भी आप लोग तक पहुंचती रहे। आप कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो बिल्कुल भी मिस ना करें। तो उसके लिए आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन पाने के लिए आपको इस चैनल की जो बेल आइकन है ना उसको ज़रूर प्रेस करना है और साथ ही में ऑल पर क्लिक कर देना है, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और सबके साथ शेयर कीजिए। यार शेयर करोगे तभी तो और भी लोग पैसा कमा सकते हैं। और उसके बाद इस मार्केट को जो है, Stock Market को कोई भी गैम्बलिंग या कोई भी जुआ वाली जगह जो है बिल्कुल भी नहीं समझेगा। ये एक सीरियस बिजनेस कमाने वाली, एक सीरियस बिजनेस वाली जगह है, तो इसीलिए यहाँ पर सीरियस पैसा कमाया जाता है, गैम्बलिंग नहीं होती है। ये चीज़ पहुंचाने के लिए आप जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और कोई डाउट या कोई कंफ्यूजन रह जाए इन पैटर्न्स के रिगार्डिंग तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिए। मैं आप पूरी कोशिश करूंगा आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन, हर क्वेरी को सॉल्व करने की। और किस टाइप से आप जो है स्टार्टिंग में इनिशियल फेज में अगर मार्केट में आते हैं तो आप कैसे पैसा कमा सकते हैं, इसके ऊपर आप जो है इन स्ट्रेटजीज के साथ आप काम कर सकते हैं और अपना कॉन्फिडेंस जो है बिल्ड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। मैं तुषारपति राजा आपसे लेता हूँ इजाज़त। Bye bye and take care.